नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ एसपी शर्मा। आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा April month में आप लोग hibiscus flower plant की यानी कि जासुन गुड़हल फ्लावर प्लांट की केयर कैसे करेंगे ताकि आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिल सके, आपकी फ्लावर प्लांट से अच्छा से फ्लावर मिल सके, ह्यूज क्वांटिटी में फ्लावर मिल सके। ये hibiscus फ्लावर की कलर बहुत ही शानदार कलर है, बिगेस्ट साइज़ है, ह्यूज क्वांटिटी में फ्लावर खिलते हैं। देखिए इसका जो कलर है, साइज़ है, एक फ्लावर तो अभी खिलने को बाकी है, देखिए पूरा नहीं खोल पाया अभी तक, और एक फ्लावर खिल चुके हैं। कुछ ब्रांचेस है इसमें। फ्लावर प्लांट काफ़ी बड़े नहीं है, काफ़ी पुराना नहीं है, छोटे हैं। मैंने ऑनलाइन परचेस किया था, पुष्पांजलि अशोक नर्सरी से मैंने परचेस किया था और इसके बाद मैंने ये फ्लावर प्लांट को ग्रो किया है और आज इसके जो रिजल्ट है काफ़ी अच्छा है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। देखिए हर टिप्स में मल्टीपल बर्ड्स है, जितने टिप्स आप देखेंगे सभी टिप्स में मल्टीपल बर्ड्स है। ये देखिए सभी ब्रांच में है, यानी कि फ्लावर अभी बिल्कुल नॉन स्टॉप खिलेंगे। और एक साल जब मेरे फ्लावर प्लांट का उम्र हो जाएगा, मेरे फ्लावर प्लांट की एक हाइट अच्छा होगा, अच्छे ब्रांचेस होंगे, बुशी हो जाएगा मेरे फ्लावर प्लांट। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को भी अच्छा रिजल्ट मिल रहा होगा, क्योंकि आप लोग मेरा वीडियो फॉलो करते रहते हो, आप लोगों को भी अच्छा रिजल्ट मिल रहा होगा। चलिए देर ना करते हुए सबसे पहले मैं बात करूंगा, अभी कुछ बर्ड ड्रॉप्स देखने को मिलता है आपके hibiscus flower plant में। इसका मेन रीज़न होता है ये देखिए, जिस टाइम ये बर्ड्स आएंगे इसके ऊपर थ्रिप्स का अटैक होगा और जिस टाइम थ्रिप्स का अटैक होगा इसके अंदर थ्रिप्स घुस जाते हैं और हम देख नहीं पाते। जो इतनी छोटी छिद्र होता है हमको समझ में नहीं आता कहाँ से थ्रिप्स घुस चुके हैं अंदर और बर्ड्स की रस चूस लिया। धीरे धीरे करके बर्ड्स हमारे पीले पड़ गए और झड़ गए। इसलिए आपको Confidor फ्लावरिंग स्टेज में Confidor हफ्ते में एक बार स्प्रे करना है, पंद्रह दिन में एक बार स्प्रे करने से बिल्कुल भी नहीं चलेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा, और नहीं तो बर्ड्स फॉल तो होगा ही होगा। Confidor हर हफ्ते में एक बार, मैं तो कहूँगा एक बार Confidor एक बार Intrepid यूज करें, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। Confidor का डोज होता है one M L per litre water, Intrepid की डोज होता है two M L per litre water. In case आप अगर Intrepid यूज नहीं कर सकते, थोड़ा सा कॉस्टली लग रहा होगा, तो आप मोनोसिल यूज करें, मोनोसिल सस्ते में आते हैं। Same dose two M L per litre water. ये हफ्ता Confidor, अगले हफ्ता मोनोसिल यूज करो, अच्छा रिजल्ट मिलेंगे।
Fungicide में आप इस टाइम बहुत ज़्यादा फंगस की अटैक नहीं होगा, इसलिए fungicide 15 दिन अंतर से स्प्रे करें, चलेगा। कोई भी एक अच्छा fungicide लीजिए, Ridomil gold अच्छा गोल्ड स्टैंडर्ड fungicide है, Bavistin अच्छा रिजल्ट है, ब्लाइटॉक्स अच्छा रिजल्ट है, तीनों में से कोई भी एक यूज करें आप, चलेगा। Ridomil gold 2 ग्राम पर लीटर वाटर डोज है, ब्लाइटॉक्स 2 ग्राम पर लीटर वाटर डोज है, Bavistin का डोज 1.5 ग्राम पर लीटर वाटर डोज। तीनों में से कोई भी एक लीजिए और यूज करें, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट में उत्कर्ष कंपनी की कम्बी टू अभी हर 10 दिन में दीजिए, स्प्रे करें हर 10 दिन में, और नहीं तो लीफ क्लोजेज होंगे आपके फ्लावर प्लांट में, जो भी फ्लावर खिलेंगे उसका कलर अच्छा नहीं आएगा, शेप अच्छा नहीं होगा, बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं। और बहुत ज़्यादा फ्लावर मिलने के लिए आपको मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट यूज़ जरूर करना है। उत्कर्ष कंपनी की कम्बी two two gram पर लीटर वाटर डिजल्व करें और स्प्रे करें हर 10 दिन में एक बार। PGR प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर सही टाइम है अभी हमारे फ्लावर प्लांट की ग्रोथ बढ़ाने के लिए। PGR में ओमेगा गोल्ड प्लस, बायोविटा एक्स और नहीं तो सागरिका, मैं तो कहूँगा आप सागरिका यूज़ करो, अच्छा रिजल्ट है, ज़बरदस्त रिजल्ट है। सागरिका और बायोविटा एक्स दोनों में बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट है। दो एम एल एक लीटर पानी में मिला के अच्छा से स्प्रे करें। हफ्ते में एक बार स्प्रे करो, आपको हर हफ्ते में एक बार स्प्रे करना है अभी, क्योंकि अभी ग्रोथ पीरियड है, ग्रोथ की टाइम है। इस टाइम आप अगर स्प्रे करेंगे तो अच्छा रिजल्ट आएगा। मैं कुछ प्लांट और दिखाता हूँ। मैंने प्रूनिंग किया था, आप लोगों ने भी प्रूनिंग किया था। देखिए प्रूनिंग के बाद ब्रांचेस से भर चुके हैं फ्लावर प्लांट, इतनी ज़्यादा ब्रांचेस है। देखिए सैकड़ों की क्वांटिटी में ब्रांचेस है, तो फ्लावर भी वैसे ही खिलेंगे। और इसमें अभी बर्ड्स लगने लगा है, ये देखिए बहुत अच्छा से देखिए बर्ड्स लगने लगा है, जहाँ भी देखेंगे बर्ड्स लगने लगा है। हम कहीं भी देखेंगे देखिए बर्ड्स लग रहा है। ऐसे करके अभी फ्लावर खिलेंगे, ये देखिए इसमें भी बर्ड्स लगने लगा है। ये सब फ्लावर प्लांट को अभी हफ्ते में एक बार अगर Confidor स्प्रे नहीं कर पाया तो अभी हमारे फ्लावर प्लांट की बर्ड्स प्रोटेक्ट नहीं होगा और अच्छा रिजल्ट नहीं देगा, ह्यूज क्वांटिटी में फ्लावर नहीं खिलेंगे। ये ट्रॉपिकल वैरायटी है, ये मैंने बाद में प्रूनिंग किया था, इसमें अभी बर्ड्स नहीं आया है, लेकिन ब्रांचेस देखिए मल्टीपल ब्रांचेस, इसका वीडियो भी आप लोगों को मैंने शेयर किया था। और एक है देखिए, इसमें भी मल्टीपल ब्रांचेस है, इसमें भी अभी तक बर्ड्स नहीं आया क्योंकि ये मैंने बाद में प्रूनिंग किए थे। ये देखिए बर्ड्स नहीं आया अभी तक।
फर्टिलाइज़र में कुछ ऑर्गेनिक और कुछ इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र हम ज़रूर देंगे, मैं हमेशा देता हूँ, आप लोगों को पता है। देखिए अभी हम दे देंगे एक चम्मच Horn meal. ये हमने लिए है एक चम्मच Horn meal. और ये जो Horn meal है इसमें नाइट्रोजन की सोर्स आते हैं, एक स्लो रिलीजिंग नाइट्रोजन की काम करते हैं। इसके साथ एक चम्मच हमको देना है Bone meal. ये देखिए एक चम्मच Bone meal. मेरे पॉट साइज़ दस इंच है, आप दस से लेके बारह इंच की पॉट के लिए सेम दे सकते हो। एक चम्मच देना है Neem Khali. ये देखिए Neem Khali. ये तीन चीज़ हमने ऑर्गेनिक दिए हैं। कुछ Epsom salt देना चाहिए, लेकिन अभी मैं Epsom salt नहीं देंगे, बाद में बताता हूँ क्यों नहीं देना है। इसके साथ हम जो फर्टिलाइज़र यूज करेंगे सल्फर बेस्ड फर्टिलाइज़र यूज करेंगे। सल्फर बेस्ड फर्टिलाइज़र होने के कारण हमको इसमें Epsom salt नहीं देना है, मैग्नीशियम सल्फेट नहीं देना है। कुछ केमिकल फर्टिलाइज़र हम यूज करेंगे जिसके अंदर है देखिए फॉर hibiscus NPK सत्रह नौ चौंतीस, seventeen nine thirty four, seventeen percent nitrogen है, जीरो नौ परसेंट यानी कि नाइन परसेंट होता है फॉस्फोरस, थर्टी फोर परसेंट है Potash. और ये एक सल्फर बेस्ड है, इसके अंदर ह्यूज क्वांटिटी में सल्फर है, तो हमको मैग्नीशियम सल्फेट अलग से नहीं देना है। GREEN GARDEN की स्पेशल हिबिस्कस मिक्स फर्टिलाइज़र ये मैं यूज़ करता हूँ। अगर आप लोगों ने इस वीडियो को नहीं देखा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसका लिंक प्रोवाइड करा दिया है, आप लोग काइंडली उस लिंक में जाके उस वीडियो को देखिए और आप आपके घर पर बहुत ही आसानी से बनाइए और आप भी यूज करें। इन केस अगर सत्रह नौ चौंतीस आप बना नहीं सकते तो आप इसके बदले में NPK सोलह आठ चौबीस यूज़ करो या सत्रह नौ चौंतीस मार्केट में मिलता है उसको यूज़ करो, नहीं तो नाइनटीन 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 यूज़ करें, सेम क्वांटिटी में Epsom salt भी यूज़ करें। अभी हम लेंगे ये फर्टिलाइज़र का आधा चम्मच। देखिए आधा चम्मच हो चुके हैं, लेकिन ये फर्टिलाइज़र देने से पहले एक बात और कहूँगा, मस्टर्ड केक लिक्विड फर्टिलाइज़र आपको सात से लेके दस दिन में एक बार ज़रूर देना है। मस्टर्ड केक लिक्विड फर्टिलाइज़र आप तैयार करें और ये फ्लावर प्लांट को दीजिए। देखिए आधा चम्मच हमने लिए हैं। ये जो आधा चम्मच हमने दिए हैं ये फर्टिलाइज़र केमिकल फर्टिलाइज़र हमको हफ्ते में एक बार देना है। जो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र दिए हैं ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र हम देंगे पंद्रह दिन में एक बार। इतना ही फर्टिलाइज़र देना है, इससे ज़्यादा फर्टिलाइज़र की कोई ज़रूरत नहीं है।
Epsom salt हमको बिल्कुल भी नहीं देना है। क्यों नहीं देना है? क्योंकि इसके अंदर Epsom salt है। ये जो फर्टिलाइज़र तैयार किया है इसके अंदर ह्यूज क्वांटिटी में Epsom salt डाला गया है, तो हमको अलग से Epsom salt देने की कोई ज़रूरत नहीं है। हफ्ते में एक बार GREEN GARDEN की स्पेशल हिबिस्कस मिक्स फर्टिलाइज़र आधा चम्मच करके देंगे। देखिए ये ब्रांचेस भी लॉन्ग हो जाएगा, बड़े हो जाएंगे, ये सब ब्रांचेस बड़े हो जाएंगे, मल्टीपल ब्रांचेस होगा, बहुत ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेंगे। दोस्तों कोई भी क्वेरी है आप लोग काइंडली कमेंट्स कीजिए, आप लोगों को पूरे कमेंट्स की आंसरिंग कर दिया जाएगा। अभी इसमें मैं कोई भी गोराई नहीं करूंगा, सिर्फ पानी डाल देंगे और कुछ नहीं करेंगे। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है, और अगर पसंद आता है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लेकर आऊँ आप तक तुरंत पहुँच सके। दोस्तों आज यही तक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग।